Hi everyone, welcome to next lecture of the overhead. आज मैं आपको सिखाऊंगा Overhead के अंदर primary distribution कैसे करना है। Secondary distribution के अंदर हम लोग trial and error method करेंगे और थर्ड करेंगे मशीन आवरली रेट कैसे निकालते हैं। ठीक है, अभी मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं, ध्यान देना। एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, एक manufacturing company has three production department A, B, C and two service department. Direct material, direct wages, readymade given, लेकिन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का direct material and direct wages हम नहीं लिखेंगे क्योंकि वो डायरेक्ट प्राइम कॉस्ट में आएगा। सर्विस डिपार्टमेंट का डायरेक्ट खर्चा एंड इनडायरेक्ट खर्चा is treated as overhead. Okay, factory rent common दिया है ना, फैक्ट्री रेंट को देखो नीचे भेज दिया है, फैक्ट्री रेंट को हम बांटेंगे एरिया का रेशियो बांटेंगे। नेक्स्ट लिखा है पावर। पावर को नॉर्मली हम बांटते हैं हॉर्स पावर में बांटते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में देखो हॉर्स पावर भी दिया है, मशीन आवर्स भी दिया है, तो दोनों का मिक्स रेशियो निकालेंगे। ओके, डेप्रिसिएशन एसेट्स वैल्यू बांटेंगे, अदर Overhead मशीन आवर्स से बांटेंगे। तो फर्स्ट हम लोग करेंगे primary distribution of overhead. उसके बाद क्या लिखा है नेक्स्ट, पढ़े आगे। Next, the technical assessment of the apportionment of expense of service department are as under. तो बोलता है A B C X Y, horizontal पढ़ना स्टूडेंट ना, हॉरिजॉन्टल पढ़ना, हॉरिजॉन्टल पढ़ेंगे हम लोग। तो देखो ऐसा बोलता है X जब अपना खर्चा बांटेगा तो A को देगा 45%, B को देगा 15%, C को देगा 30%, Y को देगा 10%। ऐसी जब Y बांटेगा तो A को देगा 60%, B को देगा 35%, X को देगा 5%। रिक्वायर्ड तीन सवाल का जवाब ढूंढना है आपको। Point number 1, statement showing distribution of overhead to various department. तो पहले हम लोग primary distribution करेंगे। Second, statement showing redistribution of service department to production department using trial and error method. हम लोग trial and error method से उसको सॉल्व करेंगे, secondary distribution. और थर्ड, मशीन आवरली रेट निकालना है A B C का। ओके, तो let us start. Overhead distribution summary, item of the cost, basis, तीन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, दो सर्विस डिपार्टमेंट बनाने का। अब एक बार फिर से आप क्वेश्चन देख लो, मैं पढ़ता हूँ, केवल इतना आप चेक करेंगे, इतना हम लोग चेक करेंगे, फिर बाद में डायरेक्टली मैं आंसर लिखूंगा। तो सबसे पहले देखो लिखा डायरेक्ट मटेरियल, तो डायरेक्ट मटेरियल लिख देना, डायरेक्ट हम लोग लिखेंगे उसका, क्योंकि दो चीज रेडीमेड बांट के दिया हुआ है, डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट वेजेस बांट के दिया है। फैक्ट्री रेंट 4 लाख है ना, तो 4 लाख कैसे बांटेंगे, एरिया का रेशियो बांटेंगे। एरिया का रेशियो देखो नीचे दिया है, 500 250 500 250 500, common एक एक जीरो कट कर दो तो ये रेशियो बनेगा 50:25:50:25:50। और छोटा होता है, इग्नोर it, कुछ फर्क नहीं गिरता है। नेक्स्ट पावर, पावर को बांटेंगे machine hours into horse power, तो दिखाई दे रहा है machine hours into horse power, दोनों को इंटू करोगे तो ये रेशियो आएगा 50:80:80:15:25। डेप्रिसिएशन को बांटेंगे एसेट्स वैल्यू में, तो एसेट्स वैल्यू देखो दिया लैक्स में 20 lakhs 40 lakhs 20 lakhs 10 lakhs 10 lakhs, सबका एक एक जीरो कम कर दो तो रेशियो आएगा 2:4:2:1:1। अदर Overhead को बांटेंगे मशीन आवर्स के रेशियो में, मशीन आवर्स देखो दिया हुआ है 1:2:4:1:1। ओके, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले लिखेंगे स्टूडेंट डायरेक्ट मटेरियल का। तो डायरेक्ट मटेरियल का डायरेक्ट दिया था तो इनका नहीं लिखने का, इनका नहीं लिखने का, क्योंकि कारण है डायरेक्ट तो प्राइम कॉस्ट में जाएगा, it is not a overhead. Service department का लिखने का, तो सर्विस डिपार्टमेंट का है 2 lakhs और इनका है 1 लाख। नेक्स्ट डायरेक्ट वेजेस इनका नहीं लिखने का क्योंकि डायरेक्ट प्राइम कॉस्ट में आएगा। सर्विस डिपार्टमेंट का लिखने का अमाउंट है 1 लाख और इनका है 2 लाख। फैक्ट्री रेंट 4 लाख दिया था तो 4 लाख को हम इस रेशियो में बांटेंगे स्टूडेंट, तो 50 50 50 plus 25 plus 50 plus 25 plus 50 answer 200 होता है। तो फैक्ट्री रेंट कितना दिया था 4 लाख, तो 4 लाख डिवाइड बाय 200 करो, इंटू इंटू 50 इक्वल टू लिखो तो आंसर आएगा 1 लाख, इसको मिलेगा 1 लाख। 25 equal to answer 50,000, 50 equal to answer 1 lakh, 25 equal to answer 50,000 and 50 equal to answer 1 lakh. हमने उस रेशियो में बांटा उसको। अगला पढ़ते हैं पावर। पावर को इस रेशियो में बांटेंगे, इसका बेस चेक कर लेते हैं सर, क्योंकि इसका बेस पता चला ना कितना था, इसका बेस कितना था 200 था ना, इसका बेस पता लगा लेते हैं 50 plus 80 plus 8 50 plus 80 plus 80 plus 15 plus 25, इसका बेस होता है 250, तो बांटते हैं इसको। पावर का अमाउंट है 2,50,000, 2,50,000 डिवाइड बाय 250 इंटू इंटू, अभी लिखो 50 इक्वल टू, तो आंसर आएगा 50,000, 80 इक्वल टू आंसर आएगा 80,000, 15 वापिस सेम आएगा 80,000, 15 equal to answer 15,000, 25 equal to answer 25,000।
नेक्स्ट है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन का अमाउंट कितना दिया था? 1 लाख दिया था। 1 लाख को इस रेशियो में बांटेंगे, 1 लाख को इस रेशियो में बांटेंगे, 2:4:2:1:1, सब प्लस तो 10 होगा। 1 लाख इंटू 2/10 करना 20,000 आएगा। 1 लाख इंटू 4/10 करो 40,000 आएगा। 1 लाख इंटू 2/10 करो 20,000 आएगा। 1 लाख इंटू 1/10 करो 10,000 आएगा और उसका भी 10,000 आएगा। नेक्स्ट अदर Overhead को बांटेंगे मशीन आवर्स के रेशियो में, तो अमाउंट कितना दिया था? 9 लाख दिया था। सब प्लस करो 1 + 2 + 4 + 1 + 1, आंसर आएगा 9। तो हम लोग 9 लाख को इस रेशियो में स्प्लिट करेंगे। 9 lakhs into 1/9 1 lakh, 9 lakhs into 2/9 2 lakhs, 9 lakhs into 4/9 4 lakhs, 9 lakh into 1/9 1 lakh, 9 lakh into 1/9 1 lakh. इतना हो गया तो टोटल करेंगे इसको वर्टिकल। वर्टिकल जब हम टोटल करेंगे इसी को बोलेंगे overhead as per primary distribution. Okay, total कर लेते हैं। 1 lakh plus 50,000 plus 20,000 plus 1 lakh, 2,70,000। इसका टोटल कर लेते हैं सेकंड का, 50,000 plus 80,000 plus 40,000 plus 2 lakhs, answer 3,70,000। Third 1 lakh plus 80,000 plus 20,000 plus 4 lakhs, answer 6 lakhs. 3 lakhs plus 50,000 plus 15,000 plus 10,000 plus 1 lakh, answer 4,75,000। Last वाला 1 lakh 3 lakhs plus 1 lakh plus 25,000 plus 10,000 plus 1 lakh, answer 5,35,000। ये आंसर आप भूलना नहीं क्योंकि ये आंसर हम कंटिन्यू करने वाले हैं सेकंड में, उसका नाम है secondary distribution of overhead. Okay, ये आंसर आप नोट कर लें। सेकंड हम करते हैं secondary distribution of overhead. Second करेंगे हम लोग secondary distribution of overhead, वो भी कौन सा मेथड से? ट्रायल एंड एरर मेथड से। अभी आप जरा क्वेश्चन फिर से देखो, क्वेश्चन देखो आप उधर, मैं यहाँ बताता हूँ ये कहां से है मुझे। ये मैंने पहले primary distribution किया था ना, उसका आंसर एक्स और वाई का आप वीडियो में देख सकते हैं। ये कहां से आपको सर, वो टेबल में देखो, टेबल में एक्स जब बांटेगा ना, एक्स बांटेगा तो केवल इसका ही बताओ, एक्स जब डिस्ट्रीब्यूट करेगा तो वाई को 10% देगा, दिखाई दे रहा है येलो कलर में, देखो येलो कलर में एक्स जब बांटेगा तो वाई को 10% देगा, और ऐसी वाई जब बांटेगा एक्स को तो एक्स को केवल 5% देगा। मिला क्वेश्चन, येलो कलर में दिखाई दे रहा है, बाकी आप वहां मत देखिए, फिर अब यहां देखिए, बस उतना ही नहीं, क्या ट्रायल है। तो पॉइंट नंबर 2 का answer redistribution of service department trial and error method. तो केवल सर्विस डिपार्टमेंट का नाम लिखो और लिखेंगे Overhead Head as per primary distribution, overhead as per primary distribution. तो कितना आंसर आया था, ये आंसर, ये क्वेश्चन में से लिखा था, आंसर यहां शुरू हो रहा है। तो 4,75,000 और दूसरे का 5,35,000। अब लिखेंगे apportionment of expenses of X to Y। X Y को कितना देगा, इधर देखो एक्स वाई को कितना देगा, ऐसा पढ़ने का, हॉरिजॉन्टल पढ़ने का। एक्स वाई को कितना देगा स्टूडेंट, 10%, अपना हिस्से में से 10% उसको देगा। तो 4,75,000 का 10% ही निकालने का, तो आंसर आता है 47,500, यहां डैश करने का। ऐसी y कितना देगा x को, y कितना देगा x को, 5% देगा ना, तो लिखने का apportionment of expenses of y to x। Y के पास कितना है आज तक, ये दोनों प्लस करने का, 5,35,000 प्लस 47,500 टोटल होता है 5,82,500 का 5% वो किसको देगा, y x को देगा। 5,80,000, इसका टोटल करोगे तो आएगा 5,82,500। Y कितना देगा x को, 5% देगा, तो उसका 5% निकाल लेगा, इसका 5% आंसर आता है 29,125। क्लियर, या डैश कर दे। ये एक साइकिल हो गया, ये रिपीट करें फिर से, ट्रायल एरर फिर से करें वापिस। अभी next loop, apportionment of expenses of X to Y। अब बताओ x के पास फिर से कितना आया, 29,125 ना, उसका 10% निकालने का आंसर 2913। फिर से रिपीट ये वाला, apportionment of expenses of Y to X। अभी Y के पास अभी लेटेस्ट कितना है 2913, तो 2913 का 5%, 2913 का 5% आंसर 146। ये अपना सेकेंड लूप हो गया। अब आते हैं third loop, apportionment of expenses of X to Y। अब बताओ x के पास फिर से लेटेस्ट कितना आया 146, तो 146 का वो y को देगा, x y को देगा 10%, तो आंसर 15।
आंसर 15। अब तेरे को मिला तो तू मुझे दे। Apportionment of expenses of Y to X, Y को कितना मिला 15, 15 का 5%, 15 का 5%, आंसर 0.7 का मतलब 1 लिख दो। ये स्टेज पे टोटल करने का इनका, ये स्टेज पे टोटल करने का इनका आंसर आएगा, टोटल करें 4,75,000 प्लस 29,125 प्लस 146 प्लस 1, आंसर आता है 5,04,272। इनका भी टोटल कर लेते हैं, 5,35,000 प्लस 47,500 प्लस 2913 प्लस 15, टोटल आता है 5,85,428। यहां तक समझा सेकंड डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया, वो भी trial and error method से किया। अगर एग्जाम में क्लियरली बोला है trial and error method से करो तो कोई और मेथड मत करना, रिपीटेड मत करना, साइमल्टेनियस मत करना, ट्रायल एरर मेथड से सॉल्व करना। Distribution of service department to production department, service department to production department, इसमें केवल प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का नाम लिखेंगे, ए, बी और सी, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का नाम लिखेंगे हम लोग। तो बताओ Overhead कितना आया था, overhead as per primary distribution, जो हमने पहले किया था प्राइमरी फर्स्ट पेज पे primary distribution 5,04,272। देखो डिपार्टमेंट ऐसा खर्चा कितना था 5,04,272, वो लिख लो। और इसको कैसा बांटना भी एबीसी में, आप फिर से जरा क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो, वो येलो में दिखाई दे रहा है आपको, येलो में दिखाई दे रहा है, उसमें देखो रेशो दिया मैंने आपको, वो येलो कलर जो हाईलाइट किया मैंने उसमें देखो डिपार्टमेंट एक्स जब बांटेगा तो वो ए को देगा 45, बी को देगा 15 और सी को देगा 30 मिला। ऐसी वो येलो कलर में नीचे देखो डिपार्टमेंट वाई जब बांटेगा तो ए को देगा 60, बी को देगा 35 और सी को नहीं देगा। हम लोग वही करने वाले हैं। ओके, तो यहां लिखेंगे 45%, 15%, 30%। यहां ना परसेंटेज दबाना, रेशो नहीं लिखना, क्योंकि ऑलरेडी आपने 10% बांटा हुआ किसी को ना, तो 100 में से अगर 10% निकाल दिए तो बैलेंस परसेंट आपको बांटना है। ओके, तो चलो स्प्लिट करते हैं। 5 lakhs और ये डिपार्टमेंट एक्स का, ऐसी डिपार्टमेंट वाई का कैसे लिखोगे? डिपार्टमेंट वाई का आंसर कितना निकाला सर ने 585428। इसको कैसे बांटोगे? रेशो में बताया था 60%, 35% और लास्ट वाले को नहीं देने का, Last वाले को नहीं देने का डैश। इस रेशियो में लोग बांटेंगे। समझ में आया? ये समझे रेशियो कहां से आया? तो और चेक करते हैं। 5,04,272 का 45% आंसर 226,922, 2,26,922। 15% 5,04,272 का 15% आंसर 75641, 75641। ऐसी 30% आंसर आएगा 151282। अब बांटते हैं y का, 585428 इंटू इंटू 60% आंसर आता है 351257। 35% आंसर आता है 204899 है ना, इसका मतलब 900 लिखने का, इनको नहीं देना है, डैश प्लस कर देना है, ये स्टेज पे प्लस कर देना है, जो आंसर आएगा वही secondary distribution का आंसर है। तो 2,70,000 प्लस 226922 प्लस 351257, टोटल आता है 848,179। चलो बी का टोटल कर लेते हैं। 3,70,000 प्लस 75641 प्लस 204900, टोटल आता है 650541, 7,51,282। ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर स्टूडेंट। अब हम करें क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या पूछा था? कैलकुलेट मशीन आवरली रेट। तो नंबर ये 2 का आंसर स्टूडेंट, अब ये 3 का आंसर लिखेंगे machine hourly rate, machine hourly rate. तो कैसे निकालेंगे? ए, बी और सी। जिधर ये आंसर खत्म होता है ये आंसर है कंटिन्यू करने का, ठीक है। टोटल Overhead कितना आया था ऊपर से 848179, बी का 650541, सी का 751282। इसको डिवाइड करेंगे मशीन आवर से, मशीन आवर से इसको लिख देने का ए, इसको लिख देना बी। तो मशीन आवर्स दोनों क्वेश्चन में दिया था, मशीन आवर्स इनका 1000, इनका 2000 और इनका 4000। मशीन आवरली रेट कैसे करोगे? ए डिवाइड बाय बी करने का आंसर 848179 डिवाइड बाय 1000, आंसर आता है 848.18।
8 पर आवर है, 650 541 डिवाइड बाय 2000, आंसर आता है 325.27। Last 751282 divide by 4000, answer आता है 187.82। क्लियर, अच्छे समझ में आया? तो हमने इस video में आपको क्या सिखाया है? primary distribution, सेकंड किया था second distribution, trial and error method से, ट्रायल एंड एरर मेथड समझ गया। वो जो येलो कलर में दिया था मैंने क्वेश्चन में, उसका केवल इतना पार्ट उठा के लेके आने का, और x देगा y को 10, y देगा x को 5। हम आपको देंगे 10, आप हमको देना 5, बस कुछ यही करते जाना है आपको। और अकॉर्डिंगली आंसर आता है, जितना भी आएगा वो 10 उसको देगा, जितना भी आएगा 5 उसको देगा। तो 10 उसको दिया, 5 इसको दिया, रिपीट करते रहे। फिर एक बार ये आ गया तो जो परसेंटेज बैलेंस परसेंट बचा ना वो बांटने का, 45%, 15%, 30%, तो सेकंड डिस्ट्रीब्यूशन आ गया। और लास्ट में मशीन आवरली रेट, जो आंसर आएगा उसको आवर से डिवाइड कर दे, आंसर का मशीन आवरली रेट। ऐसे लेक्चर अच्छे समझा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, लाइक तो करें एक बार तो, और फ्रेंड लोग से शेयर करें। Thank you, bye bye.